हमारे साथ सहयोगी अमर जुड़ रहे हैं दिल्ली से, सीधे उनका रुख करते हैं। अमर, देखिए, हाईकोर्ट में जब ये मामला गया तो हाईकोर्ट ने इस मामले को सुनवाई योग्य माना था, लेकिन राज्य सरकार और hemant soren की तरफ से जो दलीलें दी गई कि भाई जो दस्तावेज सौंपे गए वो सरकार को दिया ही नहीं गया, यानी कि उन्हें पता ही नहीं है, तो फिर ये इसकी मेंटेनेबिलिटी को लेकर सवाल उठाए गए और फिर याचिका सुप्रीम कोर्ट में दाखिल कर दी गई। अब आज सुप्रीम कोर्ट ये तय करने वाला है कि क्या ये जो अर्जी है वो सुनवाई लायक है या नहीं है, यानी इसकी वैधता को लेकर फैसला होना है। बहुत बड़ा मसला, अगर सुनवाई योग्य होता है तब भी और नहीं होता है तब भी, यानी कि सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर पूरे देश भर की निगाहें हैं।
आ, बिल्कुल देखिए, hemant soren, उनके भाई और उनके करीबी आ, के ऊपर जो आरोप लगाए गए थे शिवशंकर शर्मा के द्वारा कि अवैध रूप से उन्होंने खनन लीज पट्टा का मामला था और आ, उनके ऊपर आरोप लगाया गया था।
हम्म
यह मामला हाईकोर्ट में था और हाईकोर्ट इसकी सुनवाई कर रही थी, लेकिन हाईकोर्ट के बाद आ, hemant soren के ओर से आ, इस मामले की सुनवाई सुप्रीम कोर्ट में लाई गई थी।
हम्म हम्म
सुप्रीम कोर्ट ने कई बार इनको ये कहा भी गया था कि आप जो हाईकोर्ट जाइए, लेकिन दोबारा उन्होंने आया था कि ये कहा गया कि ये मामला जो है जनहित याचिका नहीं है और इसकी सुनवाई की जाए, और उसकी सुनवाई की गई है।
हम्म
सत्रह अगस्त को आपने देखा कि इसकी सुनवाई हुई थी और उस उसके बाद जो है जो फैसला जो है वो सुप्रीम कोर्ट ने अपने पास रख आ, सेफ रखा था।
जी
आज ये कहा जा रहा है कि बारह बजे के बाद इस पर फैसला आ सकते हैं। अब देखना ये होगा कि जो उनके ऊपर आरोप लगाया गया था क्या वो सही है या फिर गलत है। लगातार ये कहा जा रहा है कि ये जो जनहित याचिका नहीं है और जनहित का मामला नहीं है, ये जानबूझकर एक पॉलिटिकल प्रोपगंडा है और पॉलिटिकल द्वारा जो है ये प्रेरित है।
जी जी
इस वजह से सुप्रीम कोर्ट के दरवाजे खटखटाए गए थे और उन्होंने कहा था, उनके वकील ने कब इसकी इसको खारिज कर दिया जाए, इस पर सुनवाई नहीं की जानी चाहिए।
हम्म
लेकिन बार बार हाईकोर्ट में सुनवाई चल रही थी, उसके बाद यहाँ पर आया गया था, तब सुप्रीम कोर्ट ने सुनवाई की थी। अब देखना ये होगा कि सुप्रीम कोर्ट पर सुप्रीम कोर्ट का इस पर क्या फैसला आता है, उसके बाद ही डिसाइड होगा कि यह मामला क्या है क्या नहीं है, क्या सही मायने में जो है पॉलिटिकल है या फिर उन पर जो आरोप लगाए गए हैं वो सही है। ये अभी सुप्रीम कोर्ट के पा, पास सुरक्षित है ये फैसला। जब तक इस पर कोई फैसला नहीं आएगा तब तक इस पर कुछ कहना जल्दबाजी होगी।
बिल्कुल, और देखिए शायद यही वजह है जो दलील दी गई अमर, आप देखिए कि जब हाईकोर्ट में सुनवाई हो रही थी इस केस के मेंटेनेबिलिटी को लेकर के, इसकी वैधता को लेकर, तो ये दलील दी गई कि अब कोई साक्ष्य नहीं दिया गया है, जबकि ये कहा गया कि सरकार को साक्ष्य दिया गया है अवैध खनन को लेकर, इस लीज मामले को लेकर, लेकिन वो साक्ष्य फिर सरकार को क्यों नहीं दिए गए? तो अब इन्हीं सवालों को लेकर अब सरकार और मुख्यमंत्री hemant soren सर्वोच्च न्यायालय पहुंचे हैं और उम्मीद कि क्या फैसला आता है क्या नहीं आता है, क्योंकि अब, अब ये बहुत बड़ा मसला, मुख्यमंत्री इस मामले को लेकर पिछले, आप देखें jharkhand की सियासत पिछले दो तीन महीनों से इसी पर केंद्रित रही है, इसी एक मामले पर, तो आज का दिन बेहद अहम सुप्रीम कोर्ट के इस फैसले को लेकर।
आ, ये आरोप नहीं है, ये एक लीगल प्रोसेस प्रोसेस है और इस लीगल प्रोसेस के तहत जो है उनके ऊपर कार्रवाई की जाए है।
जी।
और ये दोनों बातें तकरीबन छह महीने से चल रही है।
हम्म
उसके बाद अगर आप देखें, शिवशंकर शर्मा जो याचिका करता है, उन्होंने जनहित याचिका दायर किया था हाईकोर्ट में।
हम्म
हाईकोर्ट उसके बाद सुनवाई कर रही थी, लेकिन इस मामले को लेकर के hemant soren ने कहा था ये जनहित याचिका नहीं है जो उनके ऊपर एक पॉलिटिकल प्रेशर बनाने के लिए और उनके सरकार को अस्थिर करने के लिए ये एक राजनीतिक हो रही है और इस पर रोक लगाया जाना चाहिए। उन्होंने सुप्रीम कोर्ट का दरवाजा खटखटाया गया था। अब सुप्रीम कोर्ट ने कई बार तो उन्होंने हाईकोर्ट का इशारा किया कि हाईकोर्ट आप चाहिए, लेकिन तरह तरह के जो राजनीतिक जो जो कानूनी केसेस भी हैं उसको लेकर के इस केस के पैरवी करने वाले जो है कपिल सिब्बल है, सीनियर वकील हैं, उन्होंने आया था।
हम्म जी।
उसके बाद इस पर सुनवाई हुई, पंद्रह अगस्त को इस पर सुनवाई हुई थी, लेकिन आपने देखा होगा कि आ, सुप्रीम कोर्ट ने अपनी सुनवाई के बाद जो फैसले आते हैं उसको उन्होंने सुरक्षित रखा था।
हम्म
अब ये देखना होगा कि वो फैसले में क्या hemant soren को राहत दी जाती है या फिर शिवशंकर शर्मा जो आरोप लगाए वो सही है, क्योंकि इस पर कुछ कहना थोड़ी जल्दबाजी होगी।
हम्म
लेकिन मुझे लगता है कि जो आरोप उनके ऊपर लगाए गए थे उसके बाद भारतीय जनता पार्टी की ओर से राज, राज्यपाल को भी एक शिकायत की गई थी, लीज खनन पट्टा को लेकर के अवैध रूप से उन्होंने लिया था, ऑफिस टू ऑफिस का मामला भी उनके ऊपर उन्होंने आरोप लगाया था।
हम्म
लेकिन राज्यपाल ने, आपने देखा कि राज्यपाल ने चुनाव आयोग को भेजा था, चुनाव आयोग के बाद इसमें सुनवाई हुई, कई हियरिंग हुई, हियरिंग के बाद जो है उन्होंने अपने रिपोर्ट को राज्यपाल को भेज दिया था, लेकिन राज्यपाल ने अभी तक इसको ओपन नहीं किया, सार्वजनिक नहीं किया था इस रिपोर्ट के रिपोर्ट में आखिर क्या है।
हम्म हम्म
लेकिन मुझे लगता है कि इसी दिन का राज्यपाल इंतजार कर रहे होंगे कि जब मामला सुनवाई सुप्रीम कोर्ट में है और उसके बाद सुनवाई हो गई है तो सुप्रीम कोर्ट का जो फैसला आएगा उसके बाद राज्यपाल भी अपने रिपोर्ट को ओपन कर सकते हैं, सार्वजनिक कर सकते हैं। ये हमारा एक जो जानकार है वो बता रहे हैं। अब देखना ये होगा कि आज का जो फैसला होगा सुप्रीम कोर्ट का वो क्या होता है और क्या उसका डिसीजन लिया जाता है। उसके बाद आ, उसके बाद।
चलिए, इसका इंतजार इसका इंतजार तो सभी को है, सिर्फ jharkhand नहीं देश भर को इंतजार होगा कि सुप्रीम कोर्ट इस मामले को लेकर आज क्या फैसला सुनाता है। बहरहाल बहुत बहुत शुक्रिया अमर, तमाम जानकारी के लिए। आप नजरें बनाए रखिए, हम अपडेट्स लेंगे, सुनवाई शुरू होगी जब तो वो भी अपडेट्स अपने दर्शकों तक पहुंचाएंगे। तो देखिए, अवैध खनन लीज को लेकर जिस तरह से ये मसला पहले हाईकोर्ट में था, सुनवाई हुई, फिर अब इस याचिका को लेकर सरकार पहुंची है सुप्रीम कोर्ट में और सुप्रीम कोर्ट आज इस मामले में यानी कि इस याचिका की वैधता, क्या ये सुनवाई लायक है ये मसला या नहीं है, इस पर आज फैसला देने वाला है। तो ये तमाम अपडेट्स news eleven Bharat आप तक पहुंचाएगा।
Like and share videos, subscribe करें हमारा चैनल और प्रेस करें bell icon. News eleven Bharat, सच है तो दिखेगा।